प्रदेश बासियों को अभी मौसम से रहत मिलने की संभावना नहीं है। मौसम विज्यान के इंदर के निदेशक सुरेंदर पाल ने कहा कि अगले 48 घंटों के अंदोरान प्रदेश में भर में मौसम खराब रहने की संभावना है। जिसके चलते अधिकतम तापमान भी संभावने से कम रहे हैं। उन्होंने कहा कि अगले 48 घंटों में मौसम केरल तट पर दस्तक देने की संभावना है। उसके पश्चात उत्तर शेतर की तरफ उसकी रफ्तार के अनिसार ही संभावना जताई जा सकती है। प्रदेश में मौसम कब तक दस्तक देगा। उन्होंने कहा कि अमूमन प्रतिव वर्ष 22 जून के बाद ही मौनसून ही माचित प्रदेश में दस्तक देता है। इसके साथ ही जब उत्तर शेतर के मध्यवर्दी इलाकों में मौनसून दस्तक देगा तत पश्चात ही प्रदेश में मौनसून के दस्तक देने की संभावना जताई जा सकती है। परन्तो फिर भी जब तक मॉंसून प्रदेश में दस्तक नहीं देता, उसके पश्चात ही कुछ कहा जा सकता है। इस नहीं से अच्छाइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करेंगे और उसके बाद जो सेंटर इंडिया के असपास मौनसुन आता है तो उस वक्त थोड़ा इंडिकेशन मिलता है कि अगर हम बात करते हैं नॉर्मल अपडेट की तो नॉर्मल डेट करेंगे 22 जून जो है अभी इस तक का जो इंडिकेशन्स हैं मौनसुन का और नॉर्थ फेस्ट इंडिया का जो कि एक पांच-छे स्टेट्स का कभी बड़ा अरिया उसमें हमाचर भी सामिल है सामाने से कम बरसाथ की समावना है अभी अपडेट फिल आएगा हमारा मेर मेर जून जून एंड में उसमें और क्लियर होगा कि हमाचर प्लस न्यूज के लिए शेवनों से पुष्पें दर चौधरी की रिपोर्ट